नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, Rajasthan Bstc exam 2024 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। राजस्थान सरकार प्रारंभिक शिक्षा विभाग बीकानेर की तरफ से दोस्तों जो यूनिवर्सिटी है उसमें बदलाव कर दिया गया है। अब दोस्तों आपकी कोटा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा Rajasthan Bstc का पेपर है वो करवाया जाएगा। पिछले पाँच साल से पंजीकरण शिक्षा विभाग राजस्थान बीकानेर ही बीएसटीसी का पेपर कंडक्ट करवा रहा था। लगातार दोस्तों एग्जाम को डिले किया जा रहा है। ट्वेल्थ के एग्जाम हुए काफ़ी समय हो चुका है, एक महीने का समय हो चुका है और ट्वेल्थ का रिजल्ट भी किसी भी समय जारी हो सकता है। लेकिन दोस्तों बीएसटीसी का जो notification है उसमें लगातार देरी की जा रही है। हालांकि इसके पीछे मेन रीज़न है वो है चुनाव में शिक्षकों की ड्यूटी, मीटिंग आयोजित नहीं हो पा रही है। हालांकि एक्सपेक्टेड जो डेट सामने निकल के आ रही कि 10 मई से बीएसटीसी 2024 के फॉर्म भरे जाएंगे। इस बार क्या-क्या बदलाव होने वाला है दोस्तों बीएसटीसी में, जैसे कि सिलेबस में क्या बदलाव होगा, पैटर्न में क्या बदलाव होगा, सीटों में वो कितनी बढ़ोतरी होगी दोस्तों, क्योंकि नए ज़िले बने हैं तो वहाँ पर नए प्राइवेट कॉलेज वालों की तरफ से दोस्तों अनुमति को लेकर, परमिशन को लेकर राज्य सरकार को पत्र लिखा गया कि उनको भी नए सत्र में जोड़ा जाए। यानी कि जो नए ज़िले बने हैं वहाँ पर दोस्तों प्राइवेट कॉलेज ओपन होंगे, तकरीबन आपकी 20 से 30 कॉलेज। वहीं दोस्तों बात करेंगे बीएसटीसी के ऑनलाइन फॉर्म की प्रक्रिया को लेकर, परीक्षा तिथि को लेकर। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बीएसटी सिलेबस की बात करें तो देखिए सिलेबस और पैटर्न, पैटर्न तो वही रहेगा, 200 ही प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, 600 नंबर का ही पेपर आएगा। लेकिन इसमें जो राजस्थान जीके का भाग है दोस्तों वो चेंज हो जाएगा, नया आएगा आपका, यानी कि आपको नई राजस्थान जीके के हिसाब से इसके आंसर देने होंगे, जो आपके 150 नंबर का पेपर रहता है जीके का भाग। वहीं रीजनिंग वही आपकी पुरानी वाली आएगी, लेकिन इस बार पेपर का लेवल थोड़ा सा टफ आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी तक बीकानेर यूनिवर्सिटी पेपर करवाती थी, बीकानेर पंजीकरण शिक्षा विभाग, लेकिन अब दोस्तों जो एग्जाम कंडक्ट करवाएगा बोर्ड वो आपका कोटा यूनिवर्सिटी के द्वारा बीएसटीसी की पेपर कंडक्ट कराई जाएगी। लगातार दोस्तों बीएसटीसी का जो एग्जाम शेड्यूल है वो डिले हो रहा है, जिसकी वजह से छात्र परेशान है। बारहवीं की परीक्षा खत्म हुए लगभग एक महीने का समय हो चुका है, दूसरी बार मीटिंग भी स्थगित हो चुकी है। हालांकि दोस्तों शिक्षा सत्र 2023 की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और 2024 की प्रक्रिया अब शुरू होने जा रही है। जल्द ही बीएसटीसी लगभग मई के सेकंड वीक तक 10 से 15 मई के आसपास बीएसटीसी के फॉर्म आपसे भरवाए जाएंगे, जो मई से जून तक आवेदन चलेंगे। तकरीबन 6 लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों के आवेदन आने की उम्मीद है, क्योंकि इस बार पीटीटी बीएड में भी फॉर्म कम भरे गए हैं। अगर राजस्थान में बात करें दोस्तों बीएसटीसी में टोटल कितनी सीटें हैं, तीन सौ अठहत्तर कॉलेजों में छब्बीस हज़ार प्लस सीटें हैं, छब्बीस हज़ार पचास सीटें हैं दोस्तों, जहां पर आपका एडमिशन होगा और उसमें आपकी मेरिट के आधार पर लिया जाता है। जितने आपके अंक हासिल होंगे उसी के हिसाब से आपको दोस्तों इसमें प्रवेश मिलता है। तो पीडीआर लोकसभा चुनाव की वजह से अटके प्रवेश, साल भी देरी होगी। जी हाँ दोस्तों, इस साल भी लोकसभा चुनाव की वजह से थोड़ा सा डिले हो जाएगा। छः लाख विद्यार्थियों को डीएलएड के आवेदन का इंतजार है। 10 से 15 मई के आसपास डीएलएड के आवेदन दोस्तों आपको शुरू देखने को मिलेंगे। परीक्षा तिथि की बात करें, पहले कहा जा रहा था कि जून के लास्ट में, लेकिन अब जून में पेपर नहीं हो पाएगा दोस्तों, क्योंकि आपका मई से जून तक तो फॉर्म ही भरे जाएंगे, इसके बाद एग्जाम सेंटर बुक होंगे, तो तकरीबन आपकी एग्जाम या तो जुलाई के लास्ट में या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक में पेपर का आयोजन किया जाएगा, जैसा कि अपडेट आ रही है। इसीलिए दोस्तों आप जुलाई या अगस्त के हिसाब से बीएसटीसी की तैयारी करें और नए सिलेबस के हिसाब से तैयारी करें। दोस्तों सीटें मैंने आपको बता दी हैं, छः लाख विद्यार्थी आवेदन करते हैं तो कंपटीशन काफ़ी हार्ड रहता है। फिर भी अगर मैं बात करूँ जनरल ओबीसी में कम से कम आप 380 प्लस स्कोर करने की कोशिश करें, कम से कम। जी हाँ दोस्तों, जनरल ओबीसी वाले तभी आपके चांसेस बनते हैं, इससे एक नंबर कम आते हैं तो बहुत ही कम चांस है कि आपको कॉलेज मिलेगी। वहीं अगर आप एस सी एस टी में तो कम से कम आप 350 प्लस स्कोर करने की कोशिश करें। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं या एम बी सी से हैं तो 360 या पैंसठ प्लस स्कोर करने की कोशिश करनी है आपको। जय हिंद, वंदे मातरम।